हेलो दोस्तों स्वागत है मेरी यूट्यूब चानल और टेक्नोलोजी में आज हम इस वीडियो में किसी भी वेबसाइट को विंडोस 10 एप कैसे बनाएं उसके बारे में जानेंगे तो अगर आप विंडोस 10 यूज कर रहे हैं तो आप किसी भी वेबसाइट को इस लिए बना स करते हैं और इधर आप काउंट सा वेबसाइट ज्यादा यूज करते हैं और काउंट सा वेबसाइट आपको यूज करना ज्यादा पसंद है उसको आप क्रूम ब्राउजर अत्वा किसी भी ब्राउजर पर जाकर उसका वेबसाइट एड्रेस से इंटर करके उसको यूज कर की वज़ाए आप उस वेबसाइट को एप बनाकर यूज कर सकते हैं तो इधर मैं इधर 3. दिया हुआ है उस पर हम क्लिक करेंगे उसके बाद more tools पर जाकर इधर create shortcut लिखा हुआ है उस पर हम क्लिक करेंगे और यह YouTube है इसलिए YouTube ही रहने देंगे और अपन इस window पर टिक लगाकर create करेंगे इसको मैं बंद कर देता हूं आप सकते हैं डेग्सटब पर इसका short-cut आ चुका है आप इधर इसको इधर से अपन कर सकते हैं ठास बाहर में रखना चाहते हैं तो आप इधर से drag and drop कर सकते हैं इस तरह से टांक्सपार में पीन कर देंगे तो इस पर क्लिक करेंगे तो यह डायरेक्ट अपन हो जाएगा आपको किसी भी ब्रावजर अपन करके यूटूब अपन करना नहीं पड़ेगा आप इधर सार्स में जाकर यूटूब लिखेंगे तो आप देख सकते हैं सबसे उपर इसका य माइक्र से तरह से आप ऐस उसको किसी वेड़र से थिब यूप उदि लिफ ऍयुवेडरीस का बात आतर नहीं है और आपकी पास की देफॉल्ट कर लेता हूं इस वेफसाइट को आपन करने के बाद इधर आप देख सकते हैं कॉर्णर पर त्री डर दिया हुआ है उस पर हम क्लिक करेंगे और एफ पर जाएंगे और इधर आप देख सकते हैं इंस्टल दिस साइट एसन एफ आप उस पर क्लिक करेंगे तो इधर इसका नाम आ जाएगा आप इदर इसका नाम ead कि सकते हैं। इसको मैं चोटा कर देता हूँ और इसको मैं इस्टल पर क्लिक करूँगा तो यह को ऊजिए इस सब्सक्राइब कर देता हूँ अब इसे हो यह इसको मैं बंद कर देता लिखना पड़ेगा इस तरह से आपको मैक्रोसब एस बजाकर फिससे इमाजन.co.jp नहीं लिखना पड़ेगा इस तरह से आप मैक्रोसब एस से भी किसी भी वरसाइक का एप्स बरा सकते हैं तो यह रहा छोटा सा इंफोर्मेशन अगर आपको यह इंफोर्मेशन अच्छा ल आपको मैक्रोसब लिखना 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